नमस्कार दोस्तों स्वागत है अपका ड्राइव स्पाक हिंदी के एक और ने वीडियो में आज हम बात करेंगे टोयोटा इनोवा क्रिस्टा के बारे में तो कम्पनी ने इस MPV के प्राइस को हाइक किया है और प्राइस हाइक हुआ है रुपीज 33,000 तक और इसी के साथ कम्पनी ने इसमें एक नया GX बेस वेरेंट इंक्लूड किया है ये पेट्रोल के लाइनप में और इसका प्राइस स्टार्ट होता है 16,98,000 एक शोरूम से अब ये जो प्राइस हाइक हुआ है इसके बावजूद जो इनवा क्रिस्टा की स्टार्टिंग प्राइस है वो नीचे गई है रुपीज 41,000 से जो की नया बेस वेरेंट इंक्लूड हुआ है ये इसके बदौलत हुई है और प्राइस हाइक के बाद अब जो ये MPV का प्राइस है पेट्रोल वारे जो है वो रीटेल करते हैं 16,89,000 से लेकर 23,47,000 तक और जो डीजल वेरेंट है वो स्टार्ट होते हैं 18,18,000 से और जाते हैं 25,32,00 एक शोरूम यानि कि सारे प्राइस जो मैंने भी बोले हैं वो सारे एक शोरूम डेली के प्राइस हैं अब रीजन फॉर दे प्राइस हाइक अभी तक टोयोटा ने बताया नहीं है वो अब लोगे यह सोच रहे हैं कि जो इनपुट कॉस्ट है जो मैनुफाक्टरिंग कॉस्ट है इस कंपनी का वो बढ़ा दिया गया है और अगर इनपुट कॉस्ट बढ़ेगा आपको पता है ओवरॉल प्राइस जो फाइनल प्राइस है वो भी बढ़ जाएगा अब हम बात करेंगे टोटा इनॉवा क्रिस्टा के GX वेरेंट जो इन्होंने पेट्रोल में बेस वेरेंट अड़ किया है उसके बारे में तीन एरबैग, ABS, Stability Control and Hill Start Assist उसी के साथ जो हाइर ट्रिंग्स है जो की हाइर वेरेंट है जो GX, VX और ZX वेरेंट है उसमें कई ज्यादा फीटर्स मिलेंगे जैसे की Alloy Wheel, Chrome Garnishing, Smart Play Cast Technology along with the Android Auto and Apple CarPlay, rear parking sensors, rear view camera, auto climate control और एक नया tan upholstery interior के लिए जो की Top ZX variant में आपको मिलेगा अब बात करेंगे हम Powertrain की, तो Toyota Innova Crysta की जो Powertrain है वो mechanically unchanged है उसको touch नहीं किया है, इसमें आपको दो engine options मिल जाते हैं, one is a 2.7 litre petrol and the other is a 2.4 litre diesel the petrol engine produces a maximum power of 164 bhp and 245 nm of peak torque, उजी के साथ जो 2.4 diesel unit है वो turn out करता है 148 bhp and 360 nm of peak torque और दोनों engine जो है वो मेटेट है इधर एक 5-speed manual gearbox के साथ या तो फिर एक 6-speed torque converter automatic gearbox के साथ दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा आज के इन न्यूज, अगर न्यूज पसंद आया तो प्लीज लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना मत भूलिए और ऐसी automotive content देखने के लिए हिंदी drive spark को follow कते रहिएगा